हेलो गाइस, स्वागत है आपका एकेडमिक प्लस पर। चैप्टर चल रहा था हमारा light reflection and refraction, उसमें हम रिफ्लेक्शन पढ़ चुके थे सारा। जिसने भी वो वीडियोस नहीं देखी अभी तक, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उनका, सारी वीडियो देख लीजिएगा, पूरा रिफ्लेक्शन आपका कवर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है इससे और हंड्रेड परसेंट है क्वेश्चन आएगा, ठीक है। रिफ्लेक्शन से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है ये एग्जाम में। तो आज हम रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं। When traveling obliquely from one medium to another, the direction of propagation of light in the second medium changes. जब इंसिडेंट लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रैवल करती है तो उसकी स्पीड में चेंजेस आता है, तो इस फिनोमेना को हम कहते हैं रिफ्लेक्शन, ठीक है गाइस। इसमें भी सेम एंगल आई होता है, एंगल आर होता है, एक बस इसमें फ़र्क रहता है रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन में कि इसमें मीडियम आ जाता है, इसमें मीडियम चेंज होता है, ठीक है गाइस। अब वो मीडियम कोई सा भी हो सकता है, एयर, वाटर, ग्लास, कुछ भी हो सकता है, ठीक। जनरली हम लेते हैं कि एक ग्लास स्लैब, कि एयर से एक ग्लास स्लैब में ट्रैवल कर रही है, तो इसमें क्या होगा रिफ्लेक्शन। लेते हैं एक एग्जांपल ग्लास स्लैब की मदद से, ठीक है, कि ग्लास स्लैब हमने मीडियम टू ले लिया, ठीक। मीडियम वन तो हमारा एयर है जो कि क्या है, रेयर मीडियम, और ग्लास स्लैब डेंसर मीडियम, ठीक है। अब इंसिडेंट रे डेंसर मीडियम की तरफ मूव करी, तो जब इंसिडेंट रे पड़ेगी तो वो सेम जैसे रिफ्लेक्शन में हुआ था उसी की नॉर्मल रे की क्या, उसी को क्रॉस करते हुए नॉर्मल रे को बनाएगी, ठीक है। और उससे क्या होगा, डेंसर मीडियम की तरफ क्या हम डायरेक्शन कवर कर सकते हैं और उसका मूवमेंट देख सकते हैं कि किस साइड बेंडिंग हो रही है। तो एंगल आई इसमें भी है इंसिडेंट रे नॉर्मल रे के बीच में, और जब डेंसर मीडियम की तरफ मूव करेगी तो नॉर्मल रे से क्या करेगी, नॉर्मल रे की तरफ मूव करेगी जब डेंसर मीडियम में मूव करेगी ये। अब डेंसर से रेयर में आएगी, तो जब रेयर में आएगी तो यहाँ पे भी नॉर्मल रे, तो ये क्या करेगा, नॉर्मल रे से क्या अवे जाएगा, दूर जाएगा, ठीक है, रिफ्लेक्ट होके। तो ये था ग्लास स्लैब का कि हम ग्लास स्लैब में कैसे मूव करती है। ग्लास स्लैब से भी तो बाहर आएगी रे, रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट है मीडियम, तो इसलिए मूव करेगी ये, ठीक। तब कभी भी हम इसका एग्जांपल देखते हैं कि हमने कोई कॉइन डाल दिया पानी में, या हमने कोई प्रिज्म में देखते हैं हम लाइट, तो उस प्रिज्म से, प्रिज्म से लाइट हम देखते हैं तो कि दूसरी डायरेक्शन में हमें दिखती है या थोड़ा सा मूवमेंट करते हुए दिखती है लाइट, ठीक है। तो ये इसी रिफ्रैक्शन के थ्रू होता है।
अब इस एंगल आई मिल गया हमें, एंगल आर भी मिल गया, इंसिडेंट रे भी है, रिफ्लेक्टेड रे, तो इसी की मदद से इसने क्या कर दिया, लॉज बना दिया refraction के, ठीक। The incident ray, the refracted ray and the normal to the interface of two transparent medium at the point of incident all lie in the same plane. ये भी सारे सेम प्लेन पे पड़ेंगे, ठीक है गाइज। फॉर एग्जांपल के लिए देखते हैं, जैसे इसके डायग्राम में ये है, ठीक है, ये भी प्लेन, इसके ये प्लेन दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो ये क्या होगा, सिंगल प्लेन, ऐसे और ऐसे। अगर हम यहाँ पर देखें तो एक सेम प्लेन पे आ रहे हैं, फिर यहाँ पर देखें हम तो सेम प्लेन पे आ रहे हैं, ठीक है गाइज। तो ये पहला लॉ कहता है हमारा, जो रिफ्लेक्शन में भी था, ठीक, कि तीनों रेज क्या होंगी, सेम प्लेन पे होंगी। सेकंड लॉ है the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is a constant for the light of a given colour and for the given pair of media. अब कोई से भी मीडिया लिया होगा, कोई से भी मीडियम लिया होगे, सारे मीडियम में क्या होगा, जो साइन आई होगा अपॉन साइन आर वो हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है गाइस। फिर वो कोई सी भी लाइट हो, कोई से भी लाइट के कलर हो, ठीक है। This law is also known as Snell's law of refraction. इस लॉ को हम स्नेल्स लॉ ऑफ refraction भी कहते हैं, ठीक है। ये सेकंड नेम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि कभी-कभी लॉ ऑफ लॉज ऑफ refraction से नहीं पूछा जाता है, लॉज ऑफ स्नेल्स लॉ से पूछा जाता है कि क्वेश्चन पूछ दिया कि what is Snell's law of refraction, ठीक है। तो आपको ये लॉज लिखने हैं दोनों, ठीक। If I is the angle of incidence and R is the angle of refraction, then sine R sine I upon sine R is constant, जो सेकंड लॉ कहता है, ठीक है। This constant value is called the refractive index of the second medium with respect to first. अब इसी में एक चीज़ जब ये कांस्टेंट आ गया तो इस कांस्टेंट को कहेंगे क्या, तो उन्होंने कहा इस कांस्टेंट को कहो आप refractive index, ठीक है। किसके रिस्पेक्ट में, सेकंड मीडियम, जो सेकंड मीडियम निकलेगा जो रिफ्रैक्टेड वाला, उस मीडियम का refractive index कहो किसके रिस्पेक्ट में, पहले वाले के रिस्पेक्ट में, ठीक है गाइस। अभी आपको समझ में आ गया होगा कि जैसे हमारे पास रेयर मीडियम, अब हमारे पास रेयर मीडियम जो होता है एयर होता है, जनरली हम रेयर एयर लेते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में। वो क्यों लेते हैं वो भी पता चल जाएगा क्यों लेते हैं हम, क्योंकि एयर, एयर का जो जनरली हम वैक्यूम लेते हैं, वैक्यूम का जो भी स्पीड होता है लाइट में three into ten this power eight metre per second, ठीक है। और एयर में भी लाइट की स्पीड जनरली इसी से थोड़ा सा कम होती है, बहुत ही नेग्लिजिबल कम होती है, हम इसको तो इसी को काउंट करते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो एयर का हमें रेयर मीडियम का क्या है, रिफ्लेक्टिव लाइट का स्पीड हमें मालूम है, तो हम सेकंड मीडियम का आराम से ऑब्वियसली आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि sine I upon sine R हमें निकल गया is equal to, हम इसको निकाल सकते हैं, ठीक।
अब refractive index इसमें क्या क्या है, डेफिनेशन क्या है इसकी, इसमें एब्सोल्यूट refractive index आता है वो क्या है, ठीक है। एब्सोल्यूट refractive index में हम एयर की स्पीड को स्टैंडर्ड मान के चलते हैं। It is the ratio of speed of light in vacuum C to the speed of light in medium V, ठीक है। जो मैंने कहा था अभी कि अब इसको जनरली पहले इसको डिनोट करते, डिनोट करने के लिए refractive index को कोई इसे म्यू से करता है, कोई एन से करता है, तो आप किसी से भी लीजिए, ठीक है, एन से लीजिए चाहे म्यू से ले लीजिए। अब इसने कहा कि रेशियो क्या है, ratio of the speed of light in vacuum, vacuum मैंने कहा था ना vacuum, vacuum C upon V. C हम लेते हैं क्योंकि हम वैक्यूम की स्पीड में, वैक्यूम में हमें स्पीड पता है लाइट की, ठीक है। वैक्यूम की स्पीड हम ज़्यादातर काउंट यही करते हैं कि एयर की स्पीड में, ठीक है। और वी दूसरा मीडियम है हमारे पास, कोई सा भी मीडियम हो, ग्लास स्लैब हो, कोई भी वाटर हो, अल्कोहल हो, केरोसिन ऑयल हो, कुछ भी हो हमारे पास, केरोसिन हो, ऑयल हो, ठीक है। तो हम सेकंड मीडियम का निकाल सकते हैं, किसका रिस्पेक्ट में, पहले मीडियम के रिस्पेक्ट में, क्योंकि पहले मीडियम की स्पीड हमें मालूम है, ठीक है। सेकंड मीडियम की स्पीड हमें मालूम होगा तो दोनों का रेशियो से जो वैल्यू आएगी वो हमारा refractive index होगा, ठीक है गाइस। तो इसको हम एब्सोल्यूट लेते हैं, इसी को हम जनरली क्या करते हैं, refractive index भी कहते हैं। लेकिन इस refractive index को हमने थोड़ा सा चेंज किया। It is the ratio of the speed of light in medium 1 to the speed of light in medium 2, ठीक है। अब हमारे पास रेयर मीडियम जो था एयर था, वो एयर नहीं है, कोई दूसरा मीडियम है। मान लो हमारे पास दो मीडियम है, मीडियम 1 हमारे पास कौन सा आ गया, वाटर आ गया, और मीडियम 2 क्या आ गया हमारे पास, ग्लास आ गया। तो हमारे पास किसी, अब इनकी आपस में हमें स्पीड मालूम होनी चाहिए, अब इनकी लाइट की स्पीड हमें मालूम है, तो हम refractive index निकाल सकते हैं। तो इसके लिए हमने फॉर्मूला जनरली बनाया है जो उन्होंने, वो है V one upon V two, medium one upon medium two. किसका refractive index निकलेगा इसमें, we to का, सेकंड मीडियम का निकलेगा फर्स्ट रिस्पेक्ट में, ठीक है। ऐसे ही अगर हमें पहले का निकालना है तो हमारे पास क्या होगा, V two upon V one, ठीक। अब जब हमें इसको निकालना है सेकंड का, तो हमें सेकंड हमें हमारे पास mu two upon one, two पहले आएगा यहाँ पर, ठीक है। इसको ऐसे डिनोट करेंगे जब हमें सेकंड का निकालना है। पहले का निकालना है तो म्यू, ठीक है, वन टू, जिसका निकालना है वो पहले लिखा जाएगा, ठीक है। जिसका नहीं, जिसका जिसके रिस्पेक्ट में निकालना है उसको बाद में लिखा जाएगा। इसको ऐसे डिनोट करेंगे तो ये स्टैंडर्ड है, इसको ऐसा डिनोट करना पड़ेगा हमें, तभी हमारा आंसर सही जाएगा, तभी हमें पता चलेगा कि किसका हम refractive index निकाल रहे हैं, ठीक। ये था आपका refractive index, ठीक है गाइस। इसी में कुछ एक refractive index की वैल्यूज़ हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि नॉर्मली एयर, एयर में refractive index जब हमने निकाला होगा तो कि स्टैंडर्ड फॉर्म में 1.003, ठीक है। इसी में फिर है आइस का, आइस में कितना है 1.31 refractive index, जो पहले से कैलकुलेट किया गया है। कभी क्वेश्चन आ जाता है तो हम इसको जनरली इसको भी पुट कर सकते हैं। वाटर का है, वाटर का स्पीड, वाटर का refractive index 1.33। ये सारे किसके फॉर्म में लिए हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में, वैक्यूम के फॉर्म में, ठीक है। वैक्यूम लिया है इनमें स्टैंडर्ड, जिसके रिस्पेक्ट में निकाला है ना वो वैक्यूम है, ठीक है गाइस। इसमें और भी हैं, डायमंड, डायमंड की refractive index है 2.43। इसमें आप देखेंगे एल्कोहल, एल्कोहल का refractive index है इसमें 1.36। सिर्फ ये, ये जो आपके 5-6 मैंने बता रहा हूँ ये आपको नोट करने की जरूरत है, याद रखने की। और भी बहुत सारे हैं लेकिन ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपके क्वेश्चन बन सकते हैं जहाँ से, ठीक है। एक और है इसमें तारपीन ऑयल, तारपीन ऑयल, ठीक है, इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन में बन जाता है 1.47, इससे भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। ये आपको जो 6 मैंने बताए हैं यही इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखने हैं। बाकी तो बहुत सारे हैं बेंजीन वगैरह, तो आपको इनको इन-, याद रखने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा हायर लेवल के हैं ये, ठीक है। इसमें मैंने देखा कि तारपीन ऑयल, हमारा तारपीन ऑयल का कितना है 1.47 और हमारे पास वाटर का कितना है 1.33। अब दोनों में हम देखेंगे कि ये हमारे पास ज़्यादा डेंस है 1.47, डेंस तो है लेकिन इसकी डेंसिटी क्या है, वाटर से कम है, सॉरी हाँ वाटर, वाटर से कम है, जिसको हम कहते हैं मास डेंसिटी, वो कम है, ठीक है, वो इसकी ज़्यादा है। तो जिसकी डेंसिटी कम है लेकिन वो क्या है, डेंस मीडियम है, तो उसका refractive index हमेशा क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो आपको इससे भी आइडिया लग सकता है कि ज़्यादा आना चाहिए यहाँ पर हमारा मीडियम को देख के हम, अ, इसको इमेजिन कर सकते हैं कि इसका हमारा refractive index ज़्यादा आना चाहिए, ठीक है गाइज। ये था आपका refractive index, कैसे आपको refractive index निकालना है, ठीक। अब इसी में हम दूसरा और शुरू करेंगे, refraction के लेंस पढ़ेंगे हम, लेंस की इमेज पढ़ेंगे हम, ठीक है गाइज, लेंस फार्मूला पढ़ेंगे। तो उस, उस वीडियो के लिए हम इंतजार कीजिए, वो दूसरी वीडियो आपको जल्दी मिलेगी। तब तक इस वीडियो को देखिए, अच्छे से इसके नोट्स बनाइए, जो भी डाउट है आपको कमेंट बॉक्स में लिखिए या फिर हमारे Telegram चैनल से जुड़िए, जो जिसका लिंक हमने क्या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ठीक है गाइज। हम्म, वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ठीक है गाइज। Okay, thank you.